हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर के आई हूँ mishti doi ki recipe, वो भी पूरे टिप्स और ट्रिक्स के साथ में। और ये mishti doi बहुत ही creamy और टेस्टी बनता है और इसे बनाना भी उतना ही आसान है। और बिल्कुल मार्केट स्टाइल, हलवा स्टाइल ये mishti doi आप घर में ही आराम से प्रिपेयर कर सकते हैं सेम टेस्ट और टेक्सचर के साथ में। और ये इतने अच्छे से सेट होता है कि इसे आप उल्टा भी कर देंगे ना तो भी नहीं गिरेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ एक बाउल में मैंने दही लिया हुआ है, इसका सबसे पहले हमें पानी निकाल लेना है। तो यहाँ मैं ले रही हूँ स्ट्रेनर, और यहाँ पे आप दही कोई भी ले सकते हैं, पैकेट वाला भी ले सकते हैं और डब्बे वाला भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पैकेट वाला दही लिया हुआ है, जो इजी अवेलेबल हो जाए वो आप ले लीजिए। अब यहाँ पे मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ एक कपड़ा, तो कोई भी कॉटन का कपड़ा या सूती का कपड़ा ले लीजिए और उसमें ये दही डाल करके इसको छोड़ देना है हमें आधे घंटे के लिए। बस इसके अंदर जो एक्स्ट्रा वाटर है वो निकल जाना चाहिए, क्योंकि अगर पानी वाला दही रहेगा तो फिर mishti doi का टेक्सचर अच्छा नहीं आएगा। तो ये देखिए इस तरह से जो पानी है वो सारा निकल जाए, तो आधे घंटे के लिए इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। अब यहाँ पैन में मैं ले रही हूँ एक लीटर फुल फैट वाला मिल्क। तो यहाँ पे फुल फैट वाला ही मिल्क का यूज़ करना है, जिससे mishti doi बहुत ही अच्छी बनती है, creamy बनती है और इससे टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ सबसे पहले हमें मिल्क को गर्म होने देना है और इसमें तीन से चार उबाल आ जाए इतना हमें इसे कुक करना है। तो इस तरह से हम इसे चलाते हुए कुक करेंगे। तो यहाँ पे आप गैस की फ्लेम को हाई कर सकते हैं। अभी देखिए दूध में अच्छे से बॉयल आ चुका है और इसको अभी हमें पाँच से सात मिनट और कुक करना है। तो जब पाँच से सात मिनट कुक करेंगे तो देखिए दूध थोड़ा सा कम हो गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसे इसी तरह से हमें बॉयल होने देना है मीडियम फ्लेम पर ही, और इसे अब हम दूसरी गैस पे शिफ्ट करेंगे। तब तक हम चीनी को कैरेमलाइज कर लेते हैं। तो यहाँ मैं ले रही हूँ हाफ कप शुगर। अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो दो से तीन चम्मच चीनी एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। अब इसे हमें करना है कैरेमलाइज, इसी से वही फ्लेवर, कलर और टेक्सचर और टेस्ट आता है। तो यहाँ पे पहले आपको गैस की फ्लेम को हाई कर देना है और जब चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो जाए तब आपको गैस की फ्लेम को स्लो कर देना है। तो अभी आप देख सकते हैं चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। अभी आपको यहाँ पे कोई भी चम्मच वगैरह नहीं लगाना है इसमें, बस इसको आपको पैन को इस तरह से उठाना है और इस तरह से गोल गोल घुमा करके चीनी को मेल्ट होने देना है। ऐसे करने से चीनी अच्छे से मेल्ट भी होगी, कैरमलाइज भी होगी और बीच में से जलेगी भी नहीं। तो अभी देखिए चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है, कैरमल बनना स्टार्ट हो गया है। अब इस स्टेज पे आप स्पैचुला या चम्मच वगैरह चला सकते हैं और इसको हमें इसी तरह से चलाते हुए कुक करना है। जो क्रिस्टल दिख रहा है वो बस क्लियर हो जाए और इसका गोल्डन कलर आ जाए। गैस की फ्लेम को स्लो ही रखना है और इस बात का ध्यान रखना है कि ये कैरमल बहुत ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है, नहीं तो ये कड़वा हो जाएगा और फिर mishti doi में वो कड़वापन लगेगा। अब यहाँ हमारा कैरेमल रेडी है और यहाँ पे हमारा मिल्क भी रेडी हो गया है, जो हमने दूसरी गैस पे कुक होने के लिए रख दिया था, और ये थोड़ा सा थिक भी हो गया है। अब इसमें धीरे धीरे करके हम ये कैरेमल ऐड करते जाएंगे। गैस की फ्लेम को आपको यहाँ धीमा ही रखना है, धीमी आंच पे ही करना है ये। अब जो कैरेमल हमने डाला था उसके क्रिस्टल बने हैं, जैसे जैसे मिल्क कुक होता जाएगा ये डिजॉल्व होता जाएगा और इसी से वो फ्लेवर, कलर और टेक्सचर आएगा mishti doi में।
अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा दूध ले रही हूँ और जिस पैन में हमने कैरमल बनाया था ना, उसमें डाल करके हम इस तरह से निकाल लेंगे इसे, ताकि कोई भी चीज़ें वेस्ट ना हो। अब बस इसे हमें सात से आठ मिनट और अच्छे से कुक होने देना है, क्योंकि जो हमने कैरमल डाला है उसका पानी छूटेगा, बस वो पानी निकल जाए, बस इसलिए हमें सात आठ मिनट और पकाना है। अभी यहाँ पे दूध में बॉयल आ चुका है और ये दूध भी थोड़ा सा थिक हो गया है और इसका कलर और टेक्सचर भी अच्छा आ गया है। अब यहाँ गैस को बंद कर दिया है और इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए हमें छोड़ देना है। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा हंग कर्ड है वो भी रेडी हो गया है और इसका सारा पानी निकल गया है। इस पानी को आप वापस यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ छाछ वगैरह में या फिर जो भी आप दही वगैरह सेट कर रहे हैं उसमें भी आप ये यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अब मैं आपको इसे ओपन करके दिखा रही हूँ कि इसका टेक्सचर कैसा होना चाहिए। यहाँ पे ये देखिए दही का जो टेक्सचर है वो इस तरह का होना चाहिए, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। मैं आपको इसे चम्मच से दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरह का ये टेक्सचर होना चाहिए दही का, इस तरह से थिक होना चाहिए। ये गीला है लेकिन इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है, तो इसी से टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा mishti doi में। अब यहाँ एक बाउल में हम ले लेते हैं आधा कप ये हंग कर्ड, तो आधा कप ये परफेक्ट रेशो है। अब विस्कर की हेल्प से इसे हम अच्छे से फेंट लेते हैं। इसके सारे लम्स हमें निकाल देना है और इसका creamy टेक्सचर आने तक हमें अच्छे से फेंटना है। तो ये परफेक्ट रेशियो होता है। एक लीटर दूध के लिए आधा कप हमें हंग कर्ड चाहिए होता है। तो अभी देखिए यहाँ पे दही हमने अच्छे से creamy कर लिया है। अब यहाँ जो दूध है वो भी थोड़ा ठंडा हो गया है। मैं फिंगर डिप कर रही हूँ तो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लग रहा है। लूक वार्म होना चाहिए मिल्क जब भी हम दही को सेट कर रहे हों। अभी देखिए यहाँ पे मैं दूध का आपको टेक्सचर दिखा दूँ तो इस तरह का ये दूध होना चाहिए जो हमने कुक किया है और इस तरह से ये थिक होना चाहिए और कलर भी बहुत बढ़िया सा आ गया है। इसकी कंसिस्टेंसी हमने इतनी रखी हुई है। अब यहाँ पे जो हमने दही फेंट करके रखा था उसमें हम दो चम्मच ये दूध ऐड करेंगे और इसको हमें अच्छे से कर लेना है पहले मिक्स। तो ये स्टेप बाय स्टेप इसलिए बता रही हूँ ताकि जो मिष्टी दही आप घर पे बनाएं तो बहुत ही टेस्टी बने और बहुत ही बढ़िया creamy, बिल्कुल मार्केट हलवाई स्टाइल ही बने। तो अभी देखिए इसको हमने बढ़िया सा creamy कर लिया है। अब वापस हम इसमें एक चम्मच भर के मिल्क और ऐड करेंगे और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे हमारा मिक्सचर हो गया है रेडी। अब इस सारे ही मिक्सचर को हम इस मिल्क में ऐड कर देंगे और बस इसको हमें कर लेना है अच्छे से मिक्स। तो अभी आप यहाँ पे इसका टेक्सचर देख सकते हैं मिल्क का, ये और थिक हो गया है और बढ़िया सा creamy सा लगने लग गया है। अभी मैं इसको आपको पास से दिखा रही हूँ। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए मिल्क की और इस तरह का क्रीमीनेस होना चाहिए, जिससे जो mishti doi है वो बहुत ही टेस्टी और creamy बनता है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल ही। अब यहाँ पे हमारी सारी चीज़ें रेडी हो गई है। अब इसे हमें करना है सेट। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे मिट्टी के बर्तन ले लिए हैं। ये मिट्टी के बर्तन में दही बहुत अच्छे से सेट होता है और इस तरह का ना हो तो चीनी मिट्टी का भी ले सकते हैं या फिर स्टील का कोई भी बर्तन ले सकते हैं। अब मिक्सचर को हम ये मिट्टी के बर्तन में डाल देते हैं। तो देखिए कितना creamy और कितना बढ़िया सा दिख रहा है। अब मेरे पास यहाँ पे मिट्टी का जो कप है जिसे कुल्हड़ भी कहते हैं, इसमें हम ये मिक्सचर को फिल कर देते हैं। ये mishti doi मिट्टी के बर्तन में खाने में बहुत टेस्टी लगता है और दिखने में भी। और यहाँ चीनी मिट्टी का कप था, इसमें भी मैं फिल कर रही हूँ। अब यहाँ पे एक लीटर दूध से इतना मिक्सचर हमारा बन करके रेडी हुआ है mishti doi के लिए।
और ढक करके अब इसको हम सेट होने के लिए रख देंगे। अब इसको बिल्कुल भी हिलाना नहीं है, इसी तरह से हमें इसे सेट होने के लिए रख देना है। और ऊपर से एल्यूमिनियम फॉइल वगैरह भी आप लगा सकते हैं। अगर ये ना हो तो प्लेट वगैरह ढक करके भी आप इसको रख सकते हैं सेट होने के लिए। अब मैं रबर बैंड लगा रही हूँ। अब यहाँ ले रही हूँ मैं प्लेट और इनको अब मैं एक प्लेट में इस तरह से रख रही हूँ और इसके ऊपर कोई भी गर्म कपड़ा, तौलिया आप डाल करके इसे आठ से दस घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ दीजिए। आप किचन प्लेटफॉर्म पर भी रख सकते हैं या कोई भी गर्म जगह पर भी आप इसे रख सकते हैं। अगर धूप आती हो तो दो तीन घंटे धूप में भी आप रख सकते हैं। तो बहुत अच्छे से mishti doi सेट हो जाती है।
अब यहाँ पे 10 घंटे हो चुके हैं और mishti doi बहुत अच्छे से सेट हुई है। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए।
और दूसरे कप में भी हम चेक कर लेते हैं कि हमारी mishti doi कैसे सेट हुई है। तो ये देखिए कितनी प्रॉपर शाइन आई है और कितनी बढ़िया सी रिचनेस दिख रही है। इसी से पता चलता है कि mishti doi बहुत अच्छी creamy बनी है।
और ये चीनी मिट्टी के कप में भी mishti doi बहुत अच्छे से सेट हुई है। और कभी ऐसा हो mishti doi प्रॉपर सेट ना हो तो इसे आप कुछ घंटे के लिए और सेट होने के लिए छोड़ सकते हैं, या फिर दूसरा तरीका है इसे करना है आपको बेक।
उसके लिए आपको लगेगा यहाँ पे पैन और इसके ऊपर अब हम रख देंगे स्टैंड और इसके ऊपर एक प्लेट रख देंगे और इसको प्रीहीट कर लेना है पहले बहुत अच्छे से।
और जिसमें आपका mishti doi अच्छे से सेट नहीं हुआ है उस मटके को आपको इस तरह से रख देना है
और इसे आपको कवर कर देना है और 10 मिनट के लिए इसे हमें बेक होने के लिए छोड़ देना है।
और इसे बेक करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ 10 मिनट आपको बेक करना है और उसके बाद फिर हम इसको चेक कर लेंगे।
और अभी देखिए ये गर्म है, तो जब ये गर्म है तो इसको पहले अच्छे से ठंडा होने दीजिए, उसके बाद दो से तीन घंटे से फ्रिज में रख के ठंडा कीजिए और फिर उसके बाद इसको सर्व करें। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से ये सेट हो जाती है।
अब मैं आपको इसे निकाल करके दिखा रही हूँ। तो देखिए इस तरह से जब हम चम्मच डाल रहे हैं तो ये कट लगना चाहिए mishti doi में, ये टेक्सचर होता है
और बिल्कुल भी पानी नहीं है इसके अंदर में, बहुत ही प्रॉपर ये सेट हुआ है। मैं अभी आपको इसे थोड़ा सा क्लोजअप दिखा रही हूँ। ये देखिए मैंने इसमें से दो चम्मच निकाल लिए। अभी मैं इसको पूरा उल्टा भी कर लूँगी ना तो भी ये नहीं गिरेगा, इतने अच्छे से ये सेट हुआ है। और इसका कलर और टेक्सचर उतना ही बढ़िया आया है और उतना ही creamy बना है, बिल्कुल मार्केट और हलवाई स्टाइल ही। ये देखिए इसका मैंने अभी एक चम्मच और निकाला है और ये देखिए कितना creamy टेक्सचर आया है और ऊपर कितनी बढ़िया सी मलाई भी सेट हुई है। इसको आपको पहले फ्रिज में सेट कर लेना है दो से तीन घंटा और उसके बाद ही सर्व करना है। तो ये ठंडा ठंडा mishti doi खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है और इस समर में भी ये बहुत ईजीली सेट हो जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है।
तो यहाँ पे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी टिप्स और ट्रिक्स के साथ में ये mishti doi बनाना बताया है।
आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को SUBSCRIBE भी। Thank you for watching.